नमस्कार टॉफी प्रिश्रेट्स में आपका स्वागत है मैं हूं मनीज मरिनोगी रीब और मैं अगले आदे घंटे में आपको ऐसे 50 श्य बताऊंगा जहां सबसे ज़्यादा हल्चल देखनों को मिले हलागा बाजार देखे थोड़ी सी गिरावेट देखनों को मिले 18 अंको अगले आदे घंटे में ऐसे ही सेक्टर्स और शेर्स पर खास्तों पर हम चर्चा करेंगे आज के ट्रेट में देखिए दवाब देखनों को मिले लेकिन उसके उलट जो है छोटे मज़ोले फार्मा स्टॉक्स आज के ट्रेड में बेता परफॉर्म करें हुआ खरदारी देखने को मिले केम कर स्थेर्व में लगाता हुझ चाल देखने को मिला और बाइंकिंग गिरावट बॉकिंग कैसि हैं दीमार्ट की बंपर लिस्टिंग हुई लेकिन असर जो है दुस्रे डिटेल काउंटर में देखने को मिला जहां पर हमने देखा था बीटे एक देड़ हफ्तों में बहुत बड़ी जाली देखने को मिले थी वहां काफी ज्यादा मुनाफ़ा वसूली अब देखने को मिले बिटियर स्टोक साथ के ऍविट बॉकिंग का लिए सरकारी बैंकों की बात की जहां पर देखने को मिला है और चारे पर एक इसक्रूसिव खबर आई है यानि कि अधर अची खबर है इस पर बात करेंगे लगल की जते हुए घर बादार में भी एक अच्छी मजबुती जैसे स्टॉक्स है जहाँ पर आज के टेने ठोड़ी खरदारी देखने को मिल लेखा सुपर जे चीशतर से हमने देखा है कि बाजार भले दिन के ओपर निचलिय असतर पर पर्फॉर्म कर रहा है ठोड़ी खरदारी देखने को मिल लेए है क्या राय होगी जेके लक्षमी सेमेंट इंडिया सेमेंट जैसे स्टॉक में जिसमें हम देखते हैं कि जब भी पूल बैक आता है एक मजबूत पूल बैक देखनों को मिलता है कि मनीशे डेफिनेटली आप डेकिंट स्टॉक जो है बहुत ही पेक्यूलर काड़ नेचर इंपर्टिक्ला स्टॉक का है आप अगर चार्ट केंट तो कहीं सारे पिगीज हैं जो इंडिया से मैं अट्राटेक इनमें कहीं आपको थोड़ी कमजोर ही दिख रिख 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 र किया वह एक स्टेंड आउट परफॉर्मेंस आज की डेट में दिख रहा है तो मेरे कहाल से सीमेंट सेक्टर से ना रिलेशन होगर कुछ एक इंटरनल स्टॉक स्पेसिफिक जहादा रिलेशन्शिप है क्योंकि अगर आप अंबुजा सिमेंट ये बाकी सिमेंट के स्टॉक तेखें वो तेजी पुन पर्टिक्लर स्टॉक्स में नजर नहीं आ रही है तो अगर किसी को स्पैक में एंटर करना तो जेकल अक्षमी डेफिनिटल बहुत अच्छा पिक होगर को कि गिरते वे मार्केट में जान नाइंटी वन अंड को टैच कर रहे हैं वहां पर यह पर् तो जेकल लक्षमी एक सिमेंट होगा जहां पर खरदारी करनी की आशिशी सला दे रहे हैं उनको लगता है कि यहां से एक अच्छी मजबूती देखने को मिल सकती है आप इस शेयर पर नजर बना के चल सकते हैं रहा कि बाकी सिमेंट स्टॉक पर उनका नजरिया थोड़ा न आज के लिए देखेंगे एक बड़ी रली देखने को मिली थी आज के लिए जेके लख में सिमेंट जैसे स्टॉक पर नजर बना के चल सकते हैं आज के देखिए एक इंटरस्टिंग देखनों को मिला है चोटे मज़ों फार्मा स्टॉक्स देखिए पहले आशिस जहां जादा तेजी है ग्यूफिक बायों में देखिए अच्छी मजबूती करीब साथ परसंट के मजबूती देखनों को मिले हैं नू लैंड में देखिए करीब छे परसंट की मजबूती इसके लाबा एलकेन लैब पेरामेंटियल ड्रक्स जैसे स्टॉक्स है जहां आज के ट् और चलिए के साथ दिन के निस्ली असतर पर करवार कर रहा है डॉक्टर डेडीस वह काष़ फार्मा अर्मीन दो फीर्मा जय स्टॉक से जहां पर दब देखने को मिला अब दो हिस्तों में में कौण से पसंद हो गया इस चीए बहुत अच्छा आप ने आदिया कि यह तोनो मुझमेंट हो रहा है जैकली वही चीज आज देखने के लिए मिल रही है आप देखें डीवी में जैसे एक उब्जर्वेशन है और उसके बाद गाप डाउन ओपनिंग उसका इफेक्ट हर जो मेजर लाच के स्टॉक से इसमों देखने के लिए मिला है सन फार्मा की बात करें अर्बिंदो फार्मा की बात करें अर्बिंदो फार्मा ने बहुत अच्छा ब्रेक आउट कल दिया था मुझे लग रहा था कि शैद सूट साथ सो पच्छी साथ सो तीस के लेवल को टैच करेंगा पूरे सेक्टर में जो एक निउस आई उसको भी मार पिटी इस पर्टिक् मार्केट सब्सक्राइब उनको इतना ज्यादा खत्रा नहीं होता FDA के फार्म 483 इशु होने के उपर मेरे कहल से वही एक थीम प्ले होरी पिसली एक दो सालों में जहां आपने देखा है कि US या UK एक्स्पोजर जो कंपनीस हैं उनको काफी ज्यादा क्रेक्शन देखने के लि देखना चाहिए तो कहीं ट्रेंट फार्मक शेयर हो जहां पर मजबूती देखनों को में से लेंगे दिगेज फार्मा इसमें गिरावट देखनों को मिलें दीवी लाइब डॉकार्ट फार्मा क्या इसमें कोई शेयर आपको बिक्वाली के लिए पसंद है साथ सो रुपे के नीचे आया है तो थोड़ा सा करेक्शन और आना चाहिए मैं इसमें सेलन राइस की स्ट्रेडीजी मुनीशी दूंगा अगर फिर से साथ सो तीन रुपे के आसपास टेच करें वहां पर सेल करें आप साथ सो बारा के आसपास का एसल रखके चले और मुझ को लगता कि दवाब देखने को मिशन सकता है और सब्सक्राइब बेतन भत्ते में थोड़ी बढ़ोतरी कर सकती है जी बिजनस के खबर हाथ लगी है और इसी मुद्धे पर बात करने के लिए में साथ मैं सवय की संतोज जूड़ चुके हैं आलोग जूड़ चुके हैं आलो क्या है पूरी खबर? इस लिए सरकार को रास्ता निकालने के कोशिश कर रही है पिछले हफते जो एक बात करने के कोशिश कर रही है। बैठक हुई थी उसमें इस रिपोर्ट को रखी गई थी इस रिपोर्ट पर सरकार ने चर्चा की लेकिन कहा कि यह जो रिपोर्ट अशोक लवासा की रिपोर्ट दी है वो जादा है और कहीं ने कहीं इसको थोड़ा सा रेशनलाइज करने की जड़ोत है तो जो जो सात्वे वेतन आयोग ने रिपोर्ट दे थी जिसमें 27, 16 और 8 फिस्दी था जिसमें उसको लेकर जिसको हंगामा हुआ था और लोगों ने करमचारियों ने परदशन किया था तो अब कहीं ने कहीं ये 27 या 34 या 30 के बीच में कोई ने कोई रास्ता निकल सकता है 27 फिस्दी भी हो सकता है हाइस जो ब्रेकट हो सकता है तो सरकार अभी इस पर विचार कर रही है और मेरी जानकारी है इसके मुताबिक सरकार इस महीने के महीने के शुरू होने से पहले ही इस पर कोई फैसला लेगी और बहुत हो सकता है कि गुरुवार को जो काबिनेट की बैटक होने वाली है उसमें सरकार यह फैसला ले ले और जो रिकमेंडेशन्स हैं अशोक लवासा कमीटी की उससे थोड़ा कम और साथवे वितनायोक से थोड़ा जाद है यानि बीच का कोई देखना होगा कि सरकार उसको कितना कर पाती है हालांकि जो हमारी जानकारी है साथवे अवेता नायो की जो सिफारिश है 24 फिजदी उससे कहीं न कहीं जादा ही मिलने वाला है सरकारी कर्मचारियों को तो कहने कहिए एक बेतन भरता भरतावा दिखेगा और इसकी गुंजाइश दिख रही है शुक्रिया अब आलो की जानकारी देने के लिए जल्दी से समान तोर पर आसीस जब भरता भरता है तो गारियों की बिक्री बरती है तो फैड़ा चीज़े तोर पर आटो इंसरी है जहां पर तेरी देखनेों के मिलें जाबात मालूती एक ऐसा शेयर है जिसमें मैंने बीटी एक डिर मैंने उसे लागा ताज शो में चर्चा की है जब यह शेयर तीन सो पचास का ट्रेट कर रहा था एक अच्छी मजबूती देखने होती है इसमें से कौन से पसंद का डाया होगी अपकी डेफिनेटल मनीच मुझे भी कहीं पार रहा है कि मैंने 380 के आसपास आपके शो पर ही रिकमेंट किया था मेरा चार्सो बीस के आसपास का पोजिशनल बेसिस पर टागेट था जो अर्मोस्ट अचीव होता हुए दिख रहा है बर चार्ट में अभी भ बाकी स्टॉक्स में आप रहे हैं जैसे मुझल शौ में बहुत अच्छा आज देखने के लिए एक प्रेश ब्रेक आउट मिला है तो मेरी पसंद ये स्टॉक भी रहेगा जो मुझे लगता है 230-235 तक की लेवल तक जाना चाहिए शार्दा मोटर हरिट सीटिंग अब जितन अब फोल्टिंग बनाई जा सकती है